अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, JOLLY AZEEM हाजिर है फिर नई एक video के साथ। दोस्तों जो मेरा JOLLY AZEEM के हेल्थ सेक्शन है जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के मैं आपके लिए वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, हर्ब्स, स्पाइस और मुख्तलिफ खाने पीने वाली चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन लेकर आता हूँ। आपको यूजेस बताता हूँ, आपको nutrient facts बताता हूँ, आपको बेनिफिट्स बताता हूँ, आपको साइड इफेक्ट्स बताता हूँ। तो दोस्तों आज मैंने आप लोगों के लिए एक फ्रूट को सिलेक्ट किया है और दोस्तों एक ट्रॉपिकल एग्जॉटिक फ्रूट है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को nipa palm fruit के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। और दोस्तों nipa palm fruit को इसके अलावा मैंग्रोव पाम भी बोला जाता है। और दोस्तों ये Indian Ocean and Pacific Ocean के आइलैंड्स और आसपास जितने भी किनारे के ऊपर कंट्रीज लगते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा उगता है। और दोस्तों nipa palm fruit जो है दिखने के अंदर कोकोनट के फ्रूट की तरह का मालूम होता है, लेकिन जब इसे काटा जाता है, इसे खोला जाता है तो इसके अंदर से जेली नुमा soft juicy semi transparent jelly like एक सब्सटेंस निकलता है। और दोस्तों जिसका जायका मीठा कोकोनट की तरह का होता है। और दोस्तों nipa palm fruit के पल्प को जूसेस बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सिरप्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर यूज़ किया जाता है, इसे डेजर्ट्स बनाए जाते हैं। चलिए दोस्तों ये तो थे nipa palm fruit के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन, यूजेस। अब बात कर लेते हैं इसके nutrient facts के हवाले से। और दोस्तों nipa palm fruit pulp के अंदर फैट्स पाए जाते हैं, प्रोटीन्स पाए जाते हैं, पोटेशियम पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं, आयरन पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है, विटामिन डी पाया जाता है, विटामिन ई पाया जाता है। और दोस्तों अगर हेल्थ बेनिफिट्स के हवाले से देखा जाए और दोस्तों nipa palm fruit जो है जिस्म में से पानी की कमी को दूर करता है, डिहाइड्रेशन का बेहतरीन इलाज है। और दोस्तों जिस्म में से गर्मी की शिद्दत को कम करता है। और दोस्तों फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट है। और दोस्तों इसे खाने से ज़हनी तनाव और दबाव दूर होता है, मूड अच्छा होता है और दोस्तों नींद बहुत अच्छी आती है। इसके अलावा दोस्तों इसे खाने के साथ खाने के साथ खाने को बहुत अच्छे से डाइजेस्ट करता है। और दोस्तों ऐसे अफराद जिनका गर्मी की वजह से सर दर्द हो रहा है, और दोस्तों nipa palm fruit खाने से गर्मी से होने वाले सर दर्द को ये दूर कर देता है। और दोस्तों इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब है, स्किन डल है, स्किन के ऊपर खुरदरापन है, रैशेस पड़े हुए हैं, और दोस्तों अगर वो nipa palm fruit को रेगुलर अपनी खुराक के अंदर शामिल करें तो इसके पेस्ट को स्किन के ऊपर लगाएं तो उनके कुछ दिनों के इस्तेमाल के बाद स्किन खूबसूरत हो जाएगी। स्किन को ये खींच के रखता है, स्किन के ऊपर एक ग्लो लेकर आता है, स्किन के ऊपर एक चमक लेकर आता है। दोस्तों इसके अलावा nipa palm fruit को शैम्पू बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, बालों की सफाई के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। ये बालों को सॉफ्ट, सिल्की, खूबसूरत, घना, मजबूत बना देता है। और दोस्तों nipa palm fruit आपको पाकिस्तान इंडिया के अंदर बड़ी फ्रूट मंडियों में आसानी के साथ मिल जाएगा, इंपोर्ट होकर आता है। और दोस्तों इसके अलावा nipa palm fruit का जो पल्प है आपको पैकेजिंग टिन पैक के अंदर भी बड़े शॉपिंग मॉल के ग्रोसरी सेक्शन के अंदर आसानी के साथ मिल जाएगा। चलिए दोस्तों ये तो थे nipa palm fruit के बारे में थोड़ी सी information, uses, benefits, nutrient facts. अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के हवाले से। और दोस्तों nipa palm fruit को अगर मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल किया जाए तो ये सेहत के हवाले से सेफ़ है, लेकिन अक्सर लोग जब इसे nipa palm fruit को खाते हैं तो उन्हें एलर्जी स्टार्ट हो जाती है, या जिन्हें ऑलरेडी पहले से एलर्जी है उनकी एलर्जी बूस्ट हो जाती है। दोस्तों ऐसे अफराद से खाने से परहेज करें जिन्हें एलर्जी है। अगर आपको ये सूट नहीं करता तो आप nipa palm fruit मत खाएं। चले दोस्तों, ये तो थे nipa palm fruit के बारे में थोड़ी सी information, uses, nutrient facts, benefits, side effects. मैं उम्मीद करता हूँ आपको nipa palm fruit के हवाले से जो मैंने आपको वीडियो बना के दी आपको वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर मजीद आपका कोई सवाल है nipa palm fruit के हवाले से तो जस्ट कमेंट के अंदर क्यूरी कीजिएगा, मैं आपको इसका जरूर रिप्लाई दूंगा। और दोस्तों इसके अलावा आप किसी और वेजिटेबल, फ्रूट, हर्ब, स्पाइस, मतलब खाने पीने वाली चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, कोई बीमारी, कोई साइकोलॉजिकल मसला है, कोई डेली टिप लेना चाहते हैं, किचन टिप लेना चाहते हैं, किसी केमिकल कंपाउंड के हवाले से पूछना चाहते हैं, या दोस्तों कुछ भी पूछना चाहते हैं तो जस्ट कमेंट के अंदर क्यूरी कीजिएगा, मैं आपको उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा और मैं आपके लिए अलग से एक वीडियो भी बना दूंगा। दोस्तों इस वीडियो से पहले मैं आप लोग के लिए बहुत सारी जो है मिक्स मालूमाती वीडियोस ऑलरेडी बना के दे चुका हूँ, तो उनके लिए आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके मेरे दूसरी वीडियोस भी दे सकते हैं। चले दोस्तों अब मैं आपको मिलूंगा एक न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। मुझे JOLLY AZEEM को इजाज़त दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।